Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. तो गाइस मैं आप लोगों के लिए आ गया हूँ एक और मैच कवर करने, जो कि खेला जाएगा ललीगा लीग का CEV vs ELC के बीच। एक घंटे चौवन मिनट के बाद, मतलब कि दो घंटे बाद खेला जाएगा, डेढ़ बजे वाला मैच है। तो इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ Dream11 teams. अभी तो देखो मैं ओपन देने की कोशिश करूंगा दोनों में से कोई भी टीम। अभी मैं वोटिंग डलवा रहा हूं क्योंकि अभी देखो इन दोनों अभी जो दो मैच होने वाले हैं, एक एक बजे और एक डेढ़ बजे, वो दोनों अलग अलग लीग के हैं, एक ललीगा लीग है और एक बंडसलीगा लीग। तो उसकी टीम इधर ही आएगी। इसका, इस चैनल का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और ये पिछली विनिंग आप देख सकते हो, ये आप आके देखना। बट चलते हैं अभी दोस्तों आगे। बात करूँ मैं इस मैच की तो CEV vs ELC, मतलब दोनों टीम्स बहुत तगड़ी हैं, बट एक जीतना तो किसी एक नहीं है। तो मुझे लगता है कि CEV यहाँ पे फ़ायदा उठाएगी, क्योंकि CEV के पास मिड फील्डिंग बहुत स्ट्रॉन्ग है और आज के मैच के अंदर इनकी स्ट्रेट फॉरवर्डिंग उससे भी तगड़ी है। बात करूंगा गोलकीपर की, यहाँ से लूँगा पहला प्लेयर ई बीडिया। सबसे पहला जो आज गोलकीपर होने वाला है सबका, मेरा अकेले का नहीं, वो सबसे पहले जो गोलकीपर रखेंगे रखेंगे ई बीडिया को। अब आप बोलोगे कि ऐसा क्यों, ELC team इतनी स्ट्रांग नहीं है। आपको शुरुआती तौर से पता है कि ELC कोई विनिंग रेशियो सिर्फ 10 से 20% है, ये भी शायद मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ। और CEV का जो विनिंग रेशियो है वो कम से कम 50 होगा, जो एक प्रॉपर टीम के लिए होना चाहिए। तो मुझे लगता है कि ई बीडिया जो ये प्लेयर है आज के मैच के अंदर बस ओपोनेंट प्लेयर के, ओपोनेंट टीम के गोल ही रोकेगा। और गोल देखो, जो टीम लो होती है उनका गोलकीपर उल्टा ज़्यादा तगड़ा होता है, तो मुझे ये मेरा मानना है। तो मुझे लगता है कि ई बाडिया आज के मैच के अंदर गोल सेविंग करके अच्छे खासे पॉइंट दे सकता है। बात करूंगा डिफेंडर की, यहाँ से लूँगा पहला प्लेयर एच मेलो। एच मेलो को यहाँ से ले रहा हूँ। काफ़ी लोग इसको वाइस कैप्टन रखेंगे। देखो पॉइंट्स देख के अगर वाइस कैप्टन रख रहे हो तो मत रखना, क्योंकि जब मैंने नोटिस किया है इनका जो मैच हो रहा है, मतलब जो ललीगा लीग में इतने मैचेस हुए हैं, तो ये भी टीम हारी है काफ़ी मैच। जैसे कि 20 सितंबर को शुरुआत हुई थी, 2 अक्टूबर को कितनी बेकार परफॉर्मेंस, उसके बाद 29 नवंबर को 0 पॉइंट्स। और और पॉइंट को छोड़ो, पॉइंट मत देखो, अगर आप इसका पिछला रिकॉर्ड भी निकालोगे तो आप एक बार बोलोगे कि मैं क्या सोच के रख रहा हूँ। इसलिए रिस्क लेना किसी और पे ले लो। एच मेलो पे लोगे तो अगर क्लीन शीट ना लगी तो लॉस जा सकता है। जे मुरिलो की बात करूँ, ये प्लेयर नॉर्मल है और ये मेरे को शुरू से प्लेयर बहुत बढ़िया लगता था। शुरुआत इसकी बहुत बेकार थी, आप देख सकते हैं, बट बीच में सही हुआ। बट अच्छी अच्छी टीम्स के आगे भी इसने अच्छी परफॉर्मेंस दी, बट अभी पिछले कुछ मैचेस में फ्लॉप है। आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, एन रोजो। एन रोजो हमेशा खेलते हैं लिमिटेड, मतलब 20-25 पॉइंट का खिलाड़ी, 20-25 विदाउट गोल, 25-30 25-30, और वो मेरे को सही भी लगते हैं, मतलब कि एक एक्सपेक्ट होता है। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जो कि है जी वेरदू। जी वेरदू देखो ये तो बिल्कुल फॉर्म में नहीं है। इन्होंने फर्स्ट मैच खेला था वी ई वी I L के आगे, जिसपे कि इस टीम ने क्लीन शीट मारी थी, जो कि हम सोच भी नहीं सकते क्लीन शीट के बारे में। और आज भी मैं नहीं सोच पा रहा, बट कुछ भी हो सकता है, इसलिए मैं इस प्लेयर को अपनी टीम में ले रहा हूँ एक तरह सेफ जाने के लिए। बात करूंगा मिडफील्डर की, यहाँ से लूंगा नेक्स्ट प्लेयर नॉलिटो। नॉलिटो को काफ़ी लोग पिछले मैच में कैप्टन रख रहे थे, जो कि हुआ था 9 फेब को, बट कैप्टन क्यों रख रहे थे, क्योंकि उनको उस पर भरोसा था, बट मुझे इतना नहीं है, क्योंकि एक तो आप भरोसा कर रहे हो मिडफील्डर से, ऊपर से लेफ्ट हैंड साइड मिडफील्डर पे, और जो कि फॉर्म में भी नहीं है, तो इसलिए ये तो बहुत बड़ा रिस्क है। और नॉलिटो को तो भाई कैप्टन गुप्टन नहीं चुनूंगा।
एफ टोर की बात करूँ, एफ टोर नॉर्मल प्लेयर है, ये भी लेफ्ट हैंड साइड मिडफील्डर है, पिछला मैच नहीं खेला तो मेरे को पता नहीं क्यों नहीं खिलवा रहे इसको। पिछले मैच में रेस्ट दे दिया गया था, ओपोनेंट टीम बहुत तगड़ी थी इसलिए। आगे से बात करूँ बी मैंडिस की, तो बी मैंडिस जो कि आप प्लेयर देख रहे हैं ये असिस्ट बहुत अच्छी करता है, मतलब अगर आप देखो तो इसने एक बार ई आई बी के सामने गोल भी कर रखा है और असिस्ट इसके पिछले सीज़न में तो बहुत अच्छी थी, बट इस सीज़न में मेरे को खास लगा नहीं। और देखो एक बहुत अजीब बात है कि इसने सी डी जेड के सामने गोल भी किया था, बट इसका ड्रीम टीम में नाम नहीं आया। इसका मतलब पता चलता है कि ये प्लेयर इनकी टीम बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा डाउन चल रही है। आगे से बात करूँगा स्ट्रेट फॉरवर्ड की आई आसपास, तो यहाँ से मैं इसको लेने वाला हूँ। काफ़ी लोगों का कैप्टन प्लस मेरा भी, क्योंकि मैं मानता हूँ पिछले मैच में फ्लॉप गया, रियल मैड्रिड के सामने फ्लॉप गया, बट जो बड़ी बड़ी टीम्स हैं उनको भी गोल इसने मारा हुआ है। और जैसे कि पहली बात करूँ वेलेंशिया की, तो वेलेंशिया को भी इस टीम ने एक सौ, इस प्लेयर ने 124 पॉइंट दिए थे, वो भी अपने दम पे। और आगे से बात करूंगा नेक्स्ट प्लेयर की एसमीना। एसमीना को यहाँ से मैं ट्राई कर रहा हूँ क्योंकि अगर अनएक्सपेक्टेड गोल होता है तो ये भी करेगा, छत्तीस परसेंट सिलेक्शन है ओनली। और आगे से बात करूँ ई एल सी के एक आखिरी और स्ट्रेट फॉरवर्ड की, जिसका नाम है लुकास बॉय। लुकास बॉय इतना अच्छा नहीं है, बट फिर भी रिस्क नहीं ले रहा, इसको ड्रॉप करके इसको अपनी टीम में लूँगा। और आगे से बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, कैप्टन रहेगा आई आसपास एंड वाइस कैप्टन नॉलिटो। देखो नॉलिटो को कैप्टन मत रखना, वाइस कैप्टन भी बहुत रिस्क में रख रहा हूँ। अगर सेफ जाना है, अगर चाहते हो कॉम्बिनेशन सेफ, तो ये मेरी सेफ टीम है आज के मैच के लिए। मेरी सेफ टीम तो यही है, क्योंकि मुझे नॉलिटो पे मैं तो इसको ड्रॉप करने के चक्कर में था, बट फिर भी मैंने वाइस कैप्टन इसलिए रखा कि सेफ बहुत है, ये ना हो कि मैं ड्रॉप कर दूँ और गोल वगैरह कर जाए और हार जाऊँ, इसलिए मैं इसको अपनी टीम में तो ले ही रहा हूँ। और कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ तो ये कॉम्बिनेशन बेस्ट है, क्योंकि दोनों अपनी टीम में सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस रखते हैं, यही दोनों इस टीम की। तो मिलता हूँ इस अगली वीडियो में, बाय।